क्या आपके पर्सन और आपके बीच में कोई third party situation है और आपके पर्सन ने आपको अकेला छोड़ दिया है? सो आज का वीडियो आपके लिए है। आज जानने की कोशिश करेंगे क्या कुछ चल रहा है उनके मन में आपको लेकर के। तो चलिए अलग अलग डेक से हम जानने की कोशिश करेंगे। एक डेक से हम ये देखेंगे कि क्या चल रहा है उनके मन में थर्ड पार्टी को लेकर के, और फिर देखेंगे क्या चल रहा है उनके मन में आपको लेकर के, ठीक है। और फिर कुछ हम डिवाइन के मैसेजेस यहाँ पर लेंगे। सो हेलो एवरीवन, मैं Ritu Bhardwaj tarot reading 2190 से मेरे चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आशा करती हूँ आप सबका दिन अच्छा जा रहा होगा, आप सब लोग अपनी लाइफ में खुश होंगे, पॉजिटिव होंगे और आगे बढ़ रहे होंगे। सो जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, TIMELESS READING है। जितना पार्ट आपके साथ रेजोनेट करे उतना रखिएगा, बाकी का छोड़ दीजिएगा। सो कमेंट बॉक्स में अपनी मैनिफेस्टेशंस, आपकी विशेज़ ज़रूर लिखिएगा। क्या चाहते हैं आप अपनी लाइफ के अंदर, वो विशेज़ ज़रूर लिखिएगा। लिखेंगे तो यूनिवर्स तक ज़रूर पहुंचेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। कनेक्शन बना लीजिए कार्ड्स के साथ, फटाफट से पॉजिटिव थॉट्स लेकर आ जाइए दिमाग में। जो जो भी उस पर्सन का नाम है, उस पर्सन का नाम और इमेज अपने दिमाग में रखते हुए कार्ड्स के साथ कनेक्ट हो जाइए। तो एक पॉजिटिव नोट के साथ मैं इस रीडिंग को शुरू करने जा रही हूँ। So I am happy, healthy, beautiful, smart and a powerful person. I want love, peace, money and success in my life. So all the divine energies, Bajrangbali, universe, please guide कीजिए, प्लीज़ बताइए क्या कुछ चल रहा है पर्सन के मन में थर्ड पार्टी को लेकर के। सो third party situation जानने की कोशिश करेंगे, क्या कुछ है थर्ड पार्टी और आपके पर्सन के बीच में, क्या कुछ होने वाला है आपके पर्सन का नेक्स्ट एक्शन, वो भी देखने की कोशिश करेंगे। तो अभी देखते हैं third party situation और आपके पर्सन में के बीच में क्या चल रहा है। ओके, स्प्रेड ले लेते हैं। टेन ऑफ वॉन्ड आया है, ओके, फाइव ऑफ पेंटिकल्स आ गया है, नाइन ऑफ स्वॉर्ड आया है, नाइट ऑफ स्वॉर्ड है, ओके, एंड the hermit आया है। फाइन। सो ये कार्ड्स यहाँ पर ओपन हो गए हैं। टू ऑफ वॉन्ड आया है। सो, यहाँ पर ये कार्ड्स हम पहले रीड कर लेते हैं, बाकी के कार्ड्स हम नेक्स्ट में ओपन करेंगे। सो, ये कार्ड्स क्या बता रहे हैं आपके पर्सन और थर्ड पार्टी के बीच में। जो राशियां यहाँ पे बहुत ही बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंटली अभी निकल करके आई हैं वो है वर्गो, कन्या राशि बहुत प्रोमिनेंट निकल के आई है। वॉन्ड के कार्ड है, पेंटिकल के कार्ड है, स्वॉर्ड के कार्ड हैं, ठीक है। सो यहाँ जो राशियाँ ओपन हो गई हैं वो है एरीज, लियो, सैजिटेरियस, मेष, सिंह, धनु राशि आई है, जेमिनी, लीब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि आई है एंड टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, वृषभ, कन्या, मकर राशि आई है। वैसे ये ऑल साइन रीडिंग है तो साइंस का टेंशन आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है।
यहाँ देखिए third party situation में अगर मैं देखूँ तो आपके पर्सन यहाँ third party situation में बहुत आ, बहुत पैशनेटली गए थे, ठीक है। आपके पर्सन यहाँ third party situation में सब कुछ सब कुछ पीछे छोड़ कर गए थे, आपको पीछे छोड़ कर गए थे, अपना सारा बोरिया बिस्तरा उठा करके इस third party situation में निकल गए थे। एंड ये कार्ड ये देखो, ये दिखा रहा है कि बहुत ही बहुत तैयारी के साथ आपके पर्सन यहाँ third party situation में गए हैं, ठीक है। एंड यहाँ चले तो गए हैं अपना सब कुछ लेकर के, आपको अकेला छोड़ करके, लेकिन यहाँ पर इनकी हालत देखो क्या हो रही है। यहाँ इनकी हालत हो रही है ये, ओके। यहाँ इनकी एनर्जीज बहुत ज़्यादा डाउन दिखाई दे रही हैं। फाइव ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड आया है, सो बहुत ही बहुत ही परेशान, स्ट्रगल करते हुए दिखाई दे रहे हैं। uh, इनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा अभी पेन्स भी दिखाई दे रहे हैं, फाइट्स भी दिखाई दे रही हैं, कुछ अभी चैलेंजेस इनको अपनी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा फेस करने पड़ रहे हैं। सब कुछ होते हुए भी एक अकेलापन और एक अधूरापन इनकी ज़िंदगी में दिखाई दे रहा है। एक दरवाज़ा भी दिख रहा है जिसकी चाबी वहीं रखी हुई है, लेकिन ये इस दरवाजे को खोलकर बाहर जाने की हिम्मत नहीं जुटा पा रही हैं। Third party situation में इतना ज़्यादा फंसे हुए हैं ये कि अपने को इन्होंने इस कदर कैद करके रख लिया है, इस कदर परेशान करके रखा हुआ है कि अपने को माफ़ नहीं कर पा रहे हैं। जो आपके साथ इन्होंने किया उसको छोड़ नहीं पा रहे हैं। आपको जानबूझकर धोखा दिया, आप सोच समझकर प्लानिंग के साथ धोखा दिया, तभी तो सब सामान लेके गए हैं, तो प्लानिंग के साथ गए हैं और एक एक कमिटमेंट उन्होंने तोड़ा है, एक रिश्ता उन्होंने तोड़ा है। ये फितरत है इनकी और ये हर हर बात के बारे में, हर चीज़ के बारे में अभी गिल्ट होते गिल्टी होते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपके जीवन के ऊपर जो इन्होंने एक एक अधूरापन छोड़ दिया है, है ना, आपकी लाइफ को जिन आपसे लाइफ आपकी लाइफ से जिन खुशियों को इन्होंने छीन लिया है, ठीक है, वो अंदर ही अंदर इनको खाई जा रही है। और एक एक इनकी ज़िंदगी का एक पार्ट है जो इन्होंने खो दिया, पास्ट में खो दिया। सो ये अकेलेपन में बहुत ज़्यादा रो रहे हैं। अभी देखो आप दोनों ही कार्ड्स यहाँ पर देख सकते हो, अकेले हैं, रो रहे हैं, परेशान हैं, तड़प रहे हैं, यहाँ भी अकेलापन है, सब जगह अकेलापन है। रिश्तों को तोड़ देना, रिश्तों को ख़राब कर देना इनकी आदत में बन गया है। और ये जो धोखे दे धोखा देने वाली जो फितरत होती है ना, ये कहीं ना कहीं इनको अंदर ही अंदर मार रही है, अंदर ही अंदर खा रही है।
जो लाइफ में इनकी अगर नया पर्सन जो भी आया है, जिस भी वजह से ये आपको छोड़ करके गए हैं, वो रीज़न इनकी ज़िंदगी को खाए जा रहा है, परेशान कर रहा है इनको, ठीक है। और ये अपनी यात्रा में, अपनी इस जीवन की यात्रा में अकेले पड़ चुके हैं। सो लोगों ने इनको अकेला छोड़ दिया है। अब इनका असली चेहरा लोगों को दिखाई दे रहा है। ये जिस भी सिचुएशन में गए हैं, जिस भी third party situation में ये हैं, उस third party situation में इनको सिर्फ और सिर्फ तन्हाइयाँ दिखाई दे रही हैं, धोखा दिखाई दे रहा है, ज़िंदगी की सारी खुशियाँ छीन चुकी हैं इनकी ज़िंदगी से। इनकी इन इनकी इनको ये समझ में आ रहा है कि इन्होंने आपकी लाइफ ख़राब की, ठीक है, और आपकी लाइफ ख़राब करने के बाद बहुत ज़्यादा इनकी लाइफ में अब इनकी ज़िंदगी में वो सब कुछ लौट रहा है, वो सब कुछ इनको भी भुगतना पड़ रहा है, है ना। इनकी लाइफ में खुशियाँ थी, इनकी लाइफ में एक एक्साइटमेंट थी, इनकी ज़िंदगी में सब कुछ था आपके साथ, उसके बावजूद भी ये गए हैं। ये जिस स्पीड से दौड़ के गए हैं, जिस सामान के साथ ये दौड़ के गए हैं ना दूसरे third party situation में, अब वो यहाँ पर टू ऑफ वॉन्ड के कार्ड में दिखाई दे रहे हैं। अब ये यहाँ से देखो किस उम्मीद के साथ ये उधर देख रहे हैं कि कैसे भी करके ये ये चीज़ यहाँ पर ख़त्म हो जाए और ये यहाँ से निकल पाएँ, क्योंकि ये लाइफ इनके लिए हेल होती जा रही है, ये ज़िंदगी इनके लिए नर्क होती जा रही है। थर्ड पार्टी ने इनकी ज़िंदगी में बिल्कुल सूनापन दे दिया है, अकेलापन दे दिया है। हो सकता है पहले थर्ड पार्टी ने बहुत ज़्यादा प्यार दिखाया हो, बहुत ज़्यादा एक अपनापन दिखाया हो, या जिस भी रीज़न की वजह से आपके पर्सन आपको छोड़ करके इस third party situation में गए हैं, है ना, वह यहाँ पर इनको अब कोई और रास्ता नहीं दिखाई दे रहा है। ये अभी पास्ट में जीना शुरू कर दिया है इन्होंने। आपकी एनर्जीज अभी इनको बहुत ज़्यादा फील हो रही है। प्रेजेंट को तो इन्होंने रख दिया है साइड में, ठीक है। अभी ये चाहते हैं, ये चाहते हैं ये जहाँ भी हो ये दौड़ के आपके पास आना चाहते हैं, इस third party situation से निकलना चाहते हैं। जिस भी दुनिया के जिस भी कोने में आप हो, आपको बहुत ज़्यादा याद करते हुए अभी दिखाई दे रहे हैं, है ना। और आप ये भी समझना पड़ेगा आपको कि आपकी लाइफ में जो भी कुछ हुआ है, आपके साथ मिसबिहेव हुआ है, आपके आसपास इन लोगों ने इस तरीके की एक लाइन खड़ी कर दी है, कि इस तरीके का पिंजरा बना दिया आपके आसपास कि आप वहाँ से नहीं निकल पा रहे हो, आज भी नहीं निकल पा रहे हो, है ना। आपको चैलेंजेस दिए हैं आपकी लाइफ के अंदर, बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ दी हैं आपको, अकेला छोड़ दिया है कहीं, किसी किसके भरोसे अकेला छोड़ा इन्होंने, तो वो अब अकेलापन ये खुद भी फील कर रहे हैं, ठीक है, बहुत स्ट्रगल कर रहे हैं, बेचैनी हो रही है, राइट। और इनको ये भी चीज़ एहसास हो रहा है अभी कि आपसे इन्होंने सब कुछ छीन लिया, तो अभी इनसे सब कुछ छीनने वाला है। सो ये कर्मा कहीं ना कहीं ज़रूर लौट करके आता है। सो ये कर्मा इनको यहाँ पर परेशान कर रहा है, है ना। और ये आपको अभी बहुत ज़्यादा फील करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। third party situation से ये बहुत ज़्यादा उदास हैं, परेशान हैं, अकेले हैं, दर्द में हैं, तन्हाइयों में हैं और कुछ क्लैरिटी ढूंढते हुए दिखाई दे रहे हैं। कुछ रास्ता इन्हें आगे का समझ में नहीं आ रहा है। कुछ कन्फ्यूजन्स भी यहाँ पर बन चुकी हैं, ठीक है, क्योंकि टू नंबर का, दो नंबर का कार्ड आया है तो कन्फ्यूजन्स बहुत ज़्यादा हैं, परेशानियाँ बहुत ज़्यादा हैं। इनको अपनी लाइफ का पर्पस समझ में नहीं आ रहा है, ज़िंदगी को बैलेंस करना चाह रहे हैं पर नहीं हो पा रही है। जो इन्होंने चॉइस सेलेक्ट किया था, ठीक है, आपके अलावा इनके पास जो भी चॉइस था, तो आपको ना सेलेक्ट करके इन्होंने जिस भी third party situation को एज अ चॉइस सेलेक्ट किया था, वो अभी इनको समझ में आ रहा है कि ये चॉइस ने इनकी ज़िंदगी बर्बाद कर दी है, है ना। और इनको अभी इतनी कन्फ्यूजन्स हो रही हैं कि उस चीज़ की क्लैरिटी भी इनको नहीं मिल रही है। ये रास्ता ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन बिल्कुल इनको आगे जाने का रास्ता ही नहीं मिल रहा है। समझने की कोशिश कर रहे हैं पर समझ ख़त्म हो चुकी है। तो third party situation में इनका हाल बहुत ही ज़्यादा बुरा हो चुका है। सो अभी यहाँ देखने की कोशिश करते हैं दूसरे डेक से कि क्या कुछ सोच रहे हैं, क्या कुछ है उनका नेक्स्ट एक्शन, क्या आपके बारे में कुछ आ रहा है इनको थॉट। सो डिवाइन प्लीज़ बताइए क्या कुछ है इनके दिमाग में अभी, क्या कुछ एक्शन प्लान करते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगर यहाँ थर्ड पार्टी से निकलना चाहते हैं, भागना चाहते हैं, तो क्या है इनके एक्शंस। ओके, स्ट्रेंथ का कार्ड आया है। सो ये इमोशंस आए हैं आपको लेकर के, आपके बारे में अभी प्रेजेंटली क्या सोच रहे हैं। व्हील ऑफ फॉर्चून आया है, सो जल्दी जल्दी व्हील ऑफ फॉर्चून क्लेम कर लीजिए। सेवन ऑफ वॉन्ड आया है, एम्प्रेस का कार्ड आया है, very beautiful, okay, and star का कार्ड आया है। सो ये फीलिंग्स आई हैं आपके पर्सन की आपको लेकर के। ओके, सो अगर आप लोग रीयूनियन मैनिफेस्ट कर रहे हैं तो रीयूनियन नीचे क्लेम ज़रूर कीजिएगा, और अगर आप लोग ब्रेकअप और मूव ऑन करना चाहते हैं तो वो क्लेम कीजिएगा। ओके, अगर आप न्यू पर्सन चाह रहे हैं तो ये व्हील ऑफ फॉर्चून आपकी सारी मनोकामनाओं को पूरा करने वाला है। आप जो भी चाहते हैं, आपकी जो भी मैनिफेस्टेशंस है वो यहाँ पर आती हुई दिखाई दे रही है। ओके, सो यहाँ पर अगर आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, आप बहुत ज़्यादा दुखी हैं, आप बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हैं और पास्ट एनर्जी से अगर आप नहीं निकल पा रहे हैं तो यहाँ पर व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड आया है। सो यहाँ सारी एनर्जीज, यूनिवर्स, डिवाइन, एंजल्स, सारे सब कुछ, सारी एनर्जीज, आपका समय का पहिया घूमता हुआ मुझे यहाँ दिखाई दे रहा है। सारी एनर्जीज ने आपके लिए काम करना शुरू कर दिया है। अगर आप खुश नहीं हो यहाँ पर तो बहुत ज़्यादा आपकी ज़िंदगी में अभी खुशियाँ आती हुई दिखाई दे रही हैं। सो अभी बेसिकली पर्सन अभी आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, पर्सन अभी आपके बारे में स्ट्रेंथ सोच रहे हैं। उनको ये समझ में आ रही है अभी, अब उनको एहसास हो रहा है, ये दूरियों ने उनको एहसास दिलाना शुरू कर दिया है, कहीं ना कहीं डिवाइन ने, एंजल्स ने उनको ये एहसास दिलाना शुरू किया है कि ये जो भी डिसीजन था इन्होंने इस डिसीजन ने, इस इंसान ने, इस थर्ड पार्टी ने इनको कमज़ोर कर दिया है और आप इनके लिए स्ट्रेंथ का काम कर रहे हो अभी। अगर आपको पास्ट सिचुएशन में वो याद करें तो आप उनके लिए एक ताकत थे, आप उनके लिए एक स्ट्रेंथ थे, आप उनके लिए सब कुछ करने को तैयार थे, आप लॉयल थे अपनी ज़िंदगी में, अपने रिलेशनशिप्स को लेकर के आपने हमेशा हिम्मत दिखाई है, आपने उनको उनका साथ दिया है, ठीक है। और ये चीज़ उनको पता है कि आप जो हो वो आप हो, आप दो चेहरे उनकी तरीके से आप धोखा नहीं देते हो, आप उनकी तरीके से दो चेहरे लगा करके नहीं घूमते हो, आप जो हो वो आप हो। इन लोगों ने, इन सब लोगों ने आपको अपने जैसा बनाने की कोशिश की, ठीक है। ये चीज़ अभी इनको एहसास हो रही है कि इन लोगों ने आपको अपने जैसा बनाने की कोशिश की थी, लेकिन आप इनके जैसे नहीं बन पाए। आपने हिम्मत नहीं छोड़ी है, आज भी आप हिम्मत से डटे हुए हो, आज भी आप आगे बढ़ रहे हो। इन लोगों को ये चीज़ का एहसास बहुत ज़्यादा हो रहा है कि आपकी जो स्ट्रेंथ है वो आपकी स्ट्रेंथ है, ठीक है, आपकी वीकनेस नहीं है, वो कमज़ोरी नहीं है। अगर आप लॉयल हो, आप प्यारे हो, आप दूसरों की हेल्प करना जानते हो, आप दूसरों को अपने साथ लेकर चलना जानते हो, आप केयर करना जानते हो, तो ये आप हो, ये आपकी स्ट्रेंथ है। और इसी स्ट्रेंथ को ये आज फील करते हुए दिखाई दे रहे हैं कि आपके साथ जो भी उन्होंने समय बिताया वो हमेशा से उसने उनको ताकत दी है, उनको एक हिम्मत दी है। आप कहीं ना कहीं उनको क्वीन ऑफ स्वॉर्ड के एनर्जीज में भी दिखाई दे रहे हो कि अगर आप आपने सारा डिवोशन इन लोगों के लिए दिया, आपने अपनी सारी ज़िंदगी, जितना भी समय आपने इनके साथ बिताया, वो सारा कुछ आपने इन लोगों के ऊपर न्यौछावर किया, सारे एफर्ट्स डाले हैं। और मैं यहाँ पर ये कार्ड ये भी कहीं ना कहीं बता रहा है कि आपकी तरफ से हमेशा वन साइडेड कोशिश रही है, इनकी तरफ से एफर्ट्स नहीं डाले गए हैं, इन्होंने आपके लिए एफर्ट्स नहीं डाले हैं और आप अपनी ज़िंदगी की जिम्मेदारी खुद लेते आए हो। और यहाँ पर ये भी ये कार्ड बता रहा है कि आप अंदर से तो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो, एक ममता भरा दिल है आपका, केयर केयरिंग हार्ट है आपका, लेकिन आप बाहर से स्ट्रांग दिखते हो, बाहर से स्ट्रांग दिखाने की कोशिश करते हो, एक स्ट्रांग पर्सनालिटी बना के रखी हुई है आपने कि आप दूसरों की बेवकूफ़ियाँ, दूसरों की चीज़ें, गलत चीज़ें आप एक्सेप्ट नहीं करते हो। बाहर से आप बहुत स्ट्रांग हो, ठीक है। और यही स्ट्रेंथ आज उनको फील हो रही है कि आपने उनकी जो गलत उन्होंने किया आपने उसको एक्सेप्ट नहीं किया, ठीक है, आपने उस चीज़ को फॉर ग्रांटेड नहीं उनको लेने दिया। आपको अगर वो फॉर ग्रांटेड ले रहे थे तो आपने उनको नहीं लेने दिया, ठीक है। अगर वो अपनी आपकी ज़िंदगी से ज़िंदगी से जाना चाहते थे तो आपने उनको जाने दिया। और ये चीज़ आज उनको बहुत फील हो रही है। आज आ, उनको ये भी पता है कि आज आप जिस भी मुकाम पे पहुंचे हो, आपने बहुत स्ट्रगल की है अपने ज़िंदगी में और आज भी आप कर रहे हो। आपके आसपास आज भी बहुत परेशानियां हैं, लेकिन फिर भी आप स्ट्रगल कर रहे हो क्योंकि आप बहुत स्ट्रांग हो।
ये चीज़ का एहसास उनको आज बहुत ज़्यादा हो रहा है। इन आप, आप जिस कंडीशन में आज हो, कहीं ना कहीं इस कंडीशन में डालने वाले भी यही हैं और आपने, आपने हिम्मत आज भी नहीं छोड़ी है, ठीक है। आप, आप जिस परिस्थिति में आज भी इस जगह पे आप जहाँ भी खड़े हो, जिस भी सिचुएशन में आप आज हो, आप हिम्मत से जुटे हुए हो, आगे बढ़ने की अभी भी आपकी कोशिश जारी है और आप छोड़ नहीं रहे हो उसको, ठीक है। एम्प्रेस का कार्ड आप देखो, स्ट्रेंथ और एम्प्रेस दोनों एनर्जीज इतनी अच्छी हो रही हैं यहाँ पर। क्वीन का कार्ड है, एम्प्रेस का कार्ड है। आपकी जो आज की कंडीशन इनको याद आ रही है, आप जो आज इनको एहसास दिला रहे हो, वो पूरा यहाँ पर एक, एक ऐसी एनर्जी है जो बहुत प्योर है, बहुत प्योर सोल हो आप, डिवाइन के बच्चे हो आप, डिवाइन ने आपका हाथ पकड़ा हुआ है और आपकी ज़िंदगी के, आपका ज़िंदगी जो पॉजिटिविटी से भरी हुई है वो कहीं ना कहीं आज इनको बहुत ज़्यादा याद आ रही है। एक अपॉर्चुनिटी का वेट कर रहे हैं वो, उनका नेक्स्ट एक्शन यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि वो कोई अपॉर्चुनिटी अगर उनके पास आती है इस third party situation से निकलने की और आपके पास आने की, तो वो बिल्कुल उस अपॉर्चुनिटी को लेंगे, ग्रैब करेंगे और आपके पास लौट करके आते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन यहाँ जो एनर्जीज आ रही हैं आपकी आज बहुत ज़्यादा उनको आपकी याद दिला रही हैं। ओके, यहाँ उनको आप, आप एक ऐसे इंसान लग रहे हो, आज बहुत फीलिंग्स आपको लेकर के उनको आ रही है। उनको ये भी पता है कि आपके, आपने हर बात पे इनिशिएटिव लिया है, आपने आ, अपने, आपने जो सोचा है उसको करने के लिए हमेशा आप एक्शन प्लान करते रहे हो। आपने अपनी ज़िंदगी को में बहुत इंतज़ार किया है प्यार पाने के लिए, एक उम्मीद आपने हमेशा से आ, कायम रखी है। आज भी कई, आप में से कई लोगों को आज भी उम्मीद है कि ये लौट के आपके पास आएंगे और आप की खुशियाँ वापस लौट करके आएंगी। तो अगर आप लोग यहाँ पर इस बारे में सोच रहे हैं, रीयूनियन के बारे में सोच रहे हैं, तो एक यहाँ पर उम्मीद ज़रूर है कि third party situation से ये निकलने की कोशिश करेंगे। अभी कार्मिक साइकिल्स चल रहे हैं तो कार्मिक साइकिल्स के चलते हुए अभी ये नहीं आ पाएंगे, लेकिन हाँ, एक उम्मीद ज़रूर यहाँ पर इस कार्ड को देख करके आ रही है, इस the star के कार्ड को देख के आई है। कुंभ एरीज राशि बहुत प्रोमिनेंटली निकल के आई है कि ये अगर आपके पास आते हैं, एक न्यू बिगनिंग ज़रूर करना चाहते हैं, ये आपके साथ एक प्रॉमिस देना चाहते हैं, एक यहाँ होप दिखाई दे रही है कि एक अभी भी एक उम्मीद की किरण बाकी है, ठीक है, कि ये आपके पास आएंगे और एक प्रॉमिस के साथ, एक उम्मीद के साथ, एक, एक वादे के साथ, प्यार भरे रिश्ते के साथ ये अपना एक रिश्ता आपके साथ आगे ज़रूर न्यू बिगनिंग करना चाहेंगे। सो यही कार्ड यहाँ पर ये बता रहा है। सो आज आपके लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जीज आती हुई मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है।
कुछ मैं लूँगी यहाँ पर गाइडेंस के कार्ड कि यहाँ पर गाइडेंस के कार्ड्स क्या बता रहे हैं। सो डिवाइन प्लीज़ कुछ गाइडेंस के कार्ड दे दीजिए, क्या गाइड करना चाहते हैं यहाँ पर व्यूअर्स को। कुछ गाइडेंस के कार्ड्स हम ज़रूर लेते हैं एंड में, ताकि आपकी आपके दिल में जो भी डाउट्स हैं, आप अगर टूटे हुए हैं, बिखरे हुए हैं, आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, सो यहाँ डिवाइन के गाइडेंस आती है। तो देखते हैं क्या बता रही है ये guidance. Wow, we are the world का कार्ड आया है, ठीक है। ये कार्ड खुद में ही इतने रिश्ते बनाए हुए बैठा है, इतने हाथ से हाथ जोड़े हुए हैं इस इस कार्ड के अंदर कि सारी दुनिया, सारा संसार यहाँ पर समा गया है। ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड आया है। सो देखिए आपकी ज़िंदगी में यहाँ पर व्हील ऑफ फॉर्चून भी आ गया और ट्रांसफॉर्मेशन भी यहाँ पर आ गया है। सो डेफिनेटली यहाँ पर चीज़ें बदलने वाली हैं, एक न्यू बिगनिंग आपकी लाइफ में होने वाली है। अगर आपकी आप परेशान हैं तो यहाँ पर आपको परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ओके, वाओ, कंपैरिजन का कार्ड आया है, हीलिंग का कार्ड आया है, ब्रेक थ्रू आया है और मैच्योरिटी आया है। चलिए यहाँ पर समझ लेते हैं क्या बता रहे हैं ये कार्ड्स। तो देखिए एक आपके अंदर ना एक इस तरीके के चेंजेस आ रहे हैं कि आप अपने को हील करने की कोशिश करो कर रहे हो, और नहीं कर रहे हो तो आपको अपने को हील करने की कोशिश करनी है। आपका ये जो दिल टूटा हुआ है, आप जो परेशान हो, आप जो यहाँ पर अपने को दूसरों से कंपेयर करते हो, कंपैरिजन आया है, हीलिंग आया है, break through through and maturity. So आपके अंदर जो ये कंपैरिजन की भावना है उसको आपको ख़त्म करना पड़ेगा। आप अपने को, आप कहीं ना कहीं आपके दिल दिमाग में ये आता है कि उसमें ऐसा क्या था जो मुझ में नहीं, ठीक है, उसने ऐसा क्या कर दिया जो मैं नहीं कर पाई या कर पाया। सो ये कंपैरिजन करना बंद करो, ठीक है। आप आप हो, आप खुद में ही स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी हो, ठीक है। वो उनकी फितरत है, वो इस तरीके का उनका नेचर है कि वो उनको, उनकी भूख नहीं ख़त्म होती है, उनको सब कुछ अपनी ज़िंदगी में चाहिए, खुशियों में भी वो खुश नहीं रहते हैं, ठीक है। लेकिन आपको क्या करना है, पहली बात तो ये कि आपको इग्नोर करना पड़ेगा, ठीक है। इग्नोरेंस की मोड में आ जाओ आप। आप जो आपका टूटा हुआ दिल है वो अगर आपको संभालना है, आप आगे बढ़ना चाहते हो, तो आपको ज़िंदगी में चेंजेस लाने पड़ेंगे, ट्रांसफॉर्मेशन मोड आपको लाना पड़ेगा, ठीक है। लोग, ऐसे लोग, लोगों से दूर रहना है आपको, थोड़ा सा यहाँ मैच्योरिटी लानी पड़ेगी और ये समझना पड़ेगा कि आपको ऐसे लोगों के पास नहीं जाना है या ऐसे लोगों के साथ आपको रिश्ता नहीं बनाना है, और ऐसे लोगों को समझना पड़ेगा मैच्योरिटी के साथ जो आपको यूज़ करना चाहते हैं, जो आप, जो इस तरीके के इंसान हैं, लोग हैं जो जिनको खुशी मिलती है दूसरों को दुख देकर, ठीक है। सो आप, आपके अंदर जो एक भोला वाला इंसान बैठा हुआ है, आपके अंदर जो एक ममता भरा दिल है ना, उसको कहीं ना कहीं और स्ट्रॉन्ग करने की ज़रूरत है। कंपैरिजन नहीं करना है, आपको खुद को हील करने की ज़रूरत है। आप अंदर से टूट चुके हो, ठीक है। आपका दिल, दिमाग और शरीर एक साथ नहीं अलाइन है। दिल कुछ बोल रहा है, दिमाग कुछ बोल रहा है और आपका शरीर कुछ और बोल रहा है। तो सबसे पहले तो आप हीलिंग प्रोसेस स्टार्ट करना बहुत ज़रूरी है। मेडिटेशन कीजिए, किसी हीलर से कांटेक्ट कीजिए, हीलिंग करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। आपका, आप, आप अलाइन नहीं हो अभी, ठीक है, आप बहुत बिखरे हुए हो, आपका दिल दिमाग सब कुछ बिखर गया है, तो उसको अलाइन करो, कंपैरिजन करना बंद करो। ऐसे लोगों से मिलो जो आपको खुशी दे, ऐसे लोगों से मिलना शुरू करो जो आपकी दुनिया में, आपकी ज़िंदगी में बाहर लेकर के आए, एक पॉजिटिविटी लेकर के आए। सो नेगेटिविटी आपके अंदर इसी वजह से भरी हुई है क्योंकि आप लोगों से के साथ खुद को कंपेयर कर रहे हो। तो कंपेयर बिल्कुल नहीं करना है, आप खुद में ही बहुत स्ट्रांग हो, आप सिर्फ अपने को हील करो, ठीक है, अलाइन करो अपने आप को, एक मैच्योरिटी लेकर के आओ। आपके अंदर बहुत मैच्योरिटी की कमी दिखाई दे रही है, ठीक है। अपनी ज़िंदगी को आसान बनाइए, ज़िंदगी को जीना सीखिए। जिन ज़िंदगी जीने का सही ढंग आपको अभी नहीं आता है, ठीक है, तो उसको जीने के लिए आपको ऐसे लोगों के साथ मिलना पड़ेगा जो आपको खुशियाँ दें और आपको जीवन में आगे ले जाने के लिए प्रेरित करें। अगर आप ब्रेक हो चुके हैं, टूट चुके हैं, तो आपको अपना दिल खुद संभालना है, ठीक है, आपको खुद उठना है, आपको खुद अपनी लाइफ की लाइफ को आगे लेके जाना है, ठीक है। आपकी मदद के लिए बहुत लोग हैं आपके आसपास, थोड़ा नज़र घुमाओ और देखो कितने लोग ऐसे हैं जो आपकी खुशी चाहते हैं, आपको खुश देखना चाहते हैं, आपकी तरक्की देखना चाहते हैं, आपको एक ऐसा इंसान उन वो ढूंढ रहे हैं जो पास्ट में था, आप बदल चुके हो अभी, ठीक है। सो जो छिनना था वो आपसे छिन गया, जो जाना था वो चला गया। अगर उस आपकी किस्मत में होगा लौट के आना तो ज़रूर लौट के आएगा, नहीं तो नहीं तो इग्नोर करो और अपने ऊपर फोकस करो, अपनी ज़िंदगी पे फोकस करो, ठीक है, और अपनी लाइफ को आगे ले जाने की कोशिश करो। ओके, सो ये थे आज के कार्ड्स, ये थी आज की गाइडेंस। आई होप आपके साथ रेजोनेट की होगी। लाइक कर दीजिएगा, शेयर करेंगे तो ये वीडियो औरों तक पहुंचेगी, हो सकता है किसी की हेल्प हो जाए। सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा अगर आप और रीडिंग्स देखना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताइएगा कि आप इस रीडिंग को कहाँ से देख रहे हैं। बजरंगबली का, यूनिवर्स का, गॉड का, अपने डिवाइन का धन्यवाद कर दीजिएगा, ग्रैटिट्यूड ज़रूर दीजिएगा। इंस्टाग्राम, यूट्यूब और फेसबुक किसी भी सोशल मीडिया पर जा कर के आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं और रीडिंग्स देखने के लिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and have a nice day.